इंडियन क्रिकेट टीम का नया coach Gautam Gambhir को नियुक्त किया गया। Gautam Gambhir के लिए ऐसा न्यूज आ रहा था कि वो coach का पद तभी लेंगे जब उनके कुछ शर्तों को माना जाए। जैसे उनका कुछ शर्त ये था कि पूरा team India पे कंट्रोल उनका होना चाहिए, सिलेक्शन उनके बेसिस पे होना चाहिए, जो भी सपोर्टिंग स्टाफ हो उनके बेसिस पे होना चाहिए, 2027 world cup का रोड मैप तैयार करना है और जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जितने भी सीनियर प्लेयर हैं उनका champions trophy 2025 तक का परफॉर्मेंस देखना। उसके बाद ये डिसाइड होगा कि 2027 के world cup के लिए वो लोग जा सकते हैं या नहीं जा सकते। ये कुछ शर्तें थी Gautam Gambhir की। लेकिन जैसा न्यूज़ अभी भी आ रहा है कि Gautam Gambhir ने batting coach के लिए Abhishek Nayar का नाम प्रपोज किया था, दूसरा बॉलिंग coach के लिए Vinay Kumar का नाम प्रपोज किया था और फील्डिंग के लिए t Dilip का, जो कि t Dilip अभी भी fielding coach थे India का, जो आपका अवार्ड सेरेमनी करवाए थे फील्डिंग में, जो कि हर मैच के बाद डिसाइड होता था कि कौन सा प्लेयर सबसे, सबसे अच्छा फील्डिंग किया है मैच में, उसको लास्ट में मैच खत्म होने के बाद अवार्ड दिया जाता था, जो कि बहुत अच्छा कल्चर शुरू किया था। इससे प्लेयर भी प्रोत्साहित होते थे अच्छा परफॉर्म करने के लिए, अच्छा फील्डिंग करने के लिए। तो t Dilip को आगे कंटिन्यू किया गया। Abhishek Nayar को एज ए batting coach नियुक्त किया जाने वाला है, लेकिन बीसीसीआई ने Vinay Kumar पे रोक लगा दिया, Vinay Kumar के प्रपोजल को खारिज कर दिया। मतलब Gautam Gambhir का जो प्रपोजल था कि बॉलिंग coach के लिए Vinay Kumar होना चाहिए, वहां पे बीसीसीआई ने पूरी तरह से खारिज कर दिया कि नहीं, Vinay Kumar नहीं, कोई और होगा। मतलब ये चीज से बीसीसीआई ये भी दिखाना चाहता है कि आपका पूरी तरह से टीम पे कंट्रोल नहीं होगा, बीसीसीआई का हस्तक्षेप भी होगा, जो कि मेरे अनुसार जरूरी है। किसी भी एक इंडिविजुअल का पूरी तरह से कंट्रोल सही नहीं होता, क्योंकि अगर वो पूरी तरह से कंट्रोल करेगा पूरे टीम को और पूरे सिस्टम को, तो वहां पे एक डिक्टेटरशिप हो सकता, वहां पे एक पार्शियलिटी हो सकता, वहां पे एक फेवरिज्म हो सकता कि वो किसी पर्टिकुलर प्लेयर को फेवर करे और किसी पर्टिकुलर प्लेयर को फेवर ना करे। तो Gautam Gambhir हालांकि बहुत ही अच्छे coach हैं, क्योंकि उनके ही coach, मतलब उनके कैप्टेंसी में दो आईपीएल ट्रॉफी केकेआर जीती है और उनके मेंटोरशिप में लास्ट ईयर मतलब 2024 में केकेआर ने फिर आईपीएल ट्रॉफी जीता। Gautam Gambhir as a player भी बहुत अच्छे, और Gautam Gambhir के बारे में एक माना जाता है कि वो पूरी तरह से प्रोफेशनल है, वो पूरी तरह से अपने टारगेट को हिट करने का कोशिश करते हैं, वो पूरी तरह से अपने टारगेट ओरिएंटेड काम करते हैं। उनका जो माइंडसेट है वो पूरी तरह से ऑस्ट्रेलियन माइंडसेट है। वो ऐसा नहीं है कि किसी नाम के पीछे जाते हैं, वो ऐसा है कि वो परफॉर्मेंस के पीछे जाते हैं। जो अच्छा परफॉर्म करेगा, जो अच्छा रिजल्ट देगा, उसको टीम में जगह मिलेगा। Gautam Gambhir के लिए ये चीज़ जाना जाता है। Gautam Gambhir क्रिकेट के प्रति पूरी तरह से डेडिकेटेड, पूरी तरह से। इनफैक्ट आप सोच सकते हैं वो एमपी थे और वहां से वो पॉलिटिक्स छोड़ के वापस क्रिकेट में आए, क्योंकि उनका यही कहना था कि मेरा जो फर्स्ट लव है, मेरा जो फर्स्ट फोकस है, वो हमेशा क्रिकेट रहा है और हम इसलिए पूरी तरह से क्रिकेट पे फोकस करेंगे।
तो Gautam Gambhir के डेडिकेशन पे किसी भी तरह का कोई सवाल नहीं उठाया जा सकता। Gautam Gambhir के बारे में अगर कहा जाए तो वो पूरी तरह से केवल और केवल फर्स्ट नेशन को प्रायोरिटी देते हैं। उनका पहला लक्ष्य ही होगा कि icc ट्रॉफी जिताया जाए। Gautam Gambhir के अंदर में 2027 तक Gautam Gambhir को नियुक्त किया गया एज ए coach, तो 2027 तक अगर आप देखें तो 5 icc ट्रॉफी खेलना है, जिसमें एक आपको champions trophy खेलना है, दूसरा आपको wtc का फाइनल खेलना है, जहां तक उम्मीद है कि wtc के फाइनल में India पहुंचेगा 2025 में। तीसरा आपको 2026 में फिर से टी ट्वेंटी world cup खेलना है, चौथा आपको 2027 में ओडीआई world cup खेलना है और फिर पांचवा आपको wtc का फाइनल फिर 2027 में अगर India पहुंच जाता है तो। लेकिन अगर चलिए wtc का फाइनल हम छोड़ दें 2027 का, तो इन बिटवीन आपका 4 icc तो है, ये कंफर्म है। तो ये 4 icc tournament है, ये कंफर्म है। तो इस पे Gautam Gambhir का जरूर नजर रहेगा और हम इंडियंस का भी नजर रहेगा कि Gautam Gambhir इन 4 icc tournament में कैसा परफॉर्म करते हैं। और वहीं पे दूसरी खबर ये है कि श्रेयस अय्यर और गौत-, के राहुल का वापसी होने वाला ओडीआई में, जो श्रीलंका के विरुद्ध है। विराट कोहली, रोहित शर्मा, इन लोगों को पूरी तरह से मेरे को लगता है कि टेस्ट के लिए रोका जा रहा है कि टेस्ट का भी 10 इस पूरे wtc के साइकिल में 10 मैच अभी India का बचा हुआ है, जिसमें 5 सबसे इंपॉर्टेंट ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध है और उसके आपका बांग्लादेश के साथ है और न्यूजीलैंड के साथ है। बांग्लादेश के साथ 2 टेस्ट है और न्यूजीलैंड के साथ 3 टेस्ट है, जो कि होम India में ही खेलेगी, और 5 ऑस्ट्रेलिया में खेलना। तो रियल टेस्ट जो है अभी ये टेस्ट मैच में होने वाला है, स्पेशली ऑस्ट्रेलिया में। तो उस वजह से मेरे को लगता है कि गौतम, ये रोहित शर्मा को और विराट कोहली को रेस्ट दिया गया है कि वो पूरी तरह से, पूरी तरह से टेस्ट पे फोकस करें, टेस्ट ओरिएंटेड सोचे कि अच्छा परफॉर्म कर पाए, उसके बाद फिर फाइनल में India पहुंचे। और सबसे इंपॉर्टेंट जो फाइनल world cup चैंपियन और icc tournament तो है ही, ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया जाके टेस्ट खेलना ये भी किसी icc tournament से कम नहीं है। अगर Gautam Gambhir की कोचिंग में अगर India अच्छा परफॉर्म करती है ऑस्ट्रेलिया में, तो ये India के लिए बहुत बड़ा उपलब्धि होगा, बहुत बड़ा सफलता होगा और Gautam Gambhir के लिए भी रियल टेस्ट ऑस्ट्रेलिया में होगा। बांग्लादेश का टेस्ट, बांग्लादेश और न्यूजीलैंड के साथ वैसा कोई खास उसका मतलब कोचिंग का वैसा इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंस नहीं है। मेन उनका जो इंपॉर्टेंस है, मेन उनका जो इम्पैक्ट है वो ऑस्ट्रेलिया में दिखेगा। ऑस्ट्रेलिया में कैसा परफॉर्म करता है ये दिखाएगा कि Gautam Gambhir का माइंडसेट कैसा है, Gautam Gambhir किस तरह के माइंडसेट team India में भरते हैं।